cook with fara को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए, तभी मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। It's totally free. अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ momos बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। वैसे तो momos तिब्बत और नेपाल की फेमस रेसिपी है, लेकिन ये इंडिया में आने के बाद यहाँ के टेस्ट में बदल गई है। momos यहाँ के बच्चों को बहुत पसंद आता है। वैसे तो momos कई तरह से बनाया जाता है, तो आज मैं veg momos बनाऊंगी। तो यहाँ मैं momos को बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल बनाऊंगी। अगर आप मेरे मेथड्स को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका भी momos बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल बनकर तैयार होगा। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या Ingredients चाहिए हैं। momos बनाने के लिए सबसे पहले हमें Dough तैयार कर लेना है। तो Dough के लिए जो Ingredients लिए हैं उसमें मैंने दो Cup मैदा लिया है। अगर वेट में मेज़र करें तो ये 300 ग्राम के करीब है। एक टीस्पून नमक लेंगे और एक टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है और यहाँ मैंने एक Cup फ्रिज का ठंडा पानी लिया है। इसको डालने से हमारे momos की जो आउटर लेयर होती है वो फटती नहीं है बॉयल करते टाइम। तो आप फ्रिज का ठंडा पानी लीजिएगा, नॉर्मल पानी ना लीजिएगा। ये इसका एक सीक्रेट टिप्स है, तो आप इसको ज़रूर से फॉलो करिएगा। तो चलिए हम Dough को तैयार कर लेते हैं। एक मिक्सिंग बोल में हम मैदा ले लेंगे, उसमें नमक और ऑयल ऐड कर देंगे और सभी को हम बहुत अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट तक। सभी को मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका हमें ना बहुत सॉफ्ट Dough तैयार करना है, ना बहुत हार्ड Dough तैयार करना है। इसका हमें सेमी सॉफ्ट Dough तैयार कर लेना है। ये देखिए, इसी तरह मैंने हाथों से पंच लगा लगा कर इसे तकरीबन चार से पाँच मिनट तक बहुत अच्छे से गूंद लिया है। आप देख सकते हैं इसका मैंने सेमी सॉफ्ट Dough तैयार कर लिया है। अब इसे ढककर हम तकरीबन दस से पंद्रह मिनट तक रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। तो चलिए हम बाकी के Ingredients आपको दिखा देते हैं। यहाँ मैंने एक Cup Cabbage लिया, यानी कि पत्ता गोभी लिया, इसे मैंने ग्रेट कर लिया है। ग्रेटर के मोटे वाले साइड से मैंने इसे ग्रेट कर लिया। आप इसे बारीक बारीक कट भी कर सकते हैं। एक लार्ज साइज़ का गाजर लिया था जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है और एक मीडियम साइज़ का Onion है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। एक अदरक का टुकड़ा था जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। दो से तीन हरी मिर्च है जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। और यहाँ मैंने स्प्रिंग Onion लिया है, यानी कि हरी प्याज लिया है, इसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया। इसके वाइट पार्ट्स को भी मैंने कट कर लिया और ग्रीन पार्ट्स को भी मैंने कट कर लिया है। और एक टीस्पून नमक लेंगे और हाफ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर लेंगे और एक टीस्पून के करीब मैंने यहाँ ऑयल लिया है। इसको आप ज़रूर से ऐड करिएगा जिससे कि stuffing हमारी बहुत ही जूसी बनकर तैयार होती है। तो आप ऑयल का यूज़ ज़रूर से करिएगा। तो चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। एक मिक्सिंग बोल में हम सभी सब्जियों को ट्रांसफ़र कर देंगे, यानी कि Cabbage डाल देंगे और साथ में गाजर और प्याज को ऐड कर देंगे। और इसी के साथ इसमें हम हरी प्याज और हरी मिर्च को भी ऐड कर देंगे और अदरक को भी ऐड कर देंगे और साथ में नमक और काली मिर्चों का पाउडर भी ऐड कर देंगे और सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसी तरह हमें इसे मिक्स कर देना है, जिससे कि इसमें नमक पड़ा है तो सभी सब्जियों में जो पानी होता है वो रिलीज़ हो जाए। और इसी के साथ इसमें हमें ऑयल ऐड कर देना है। ऑयल इसका एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है, तो आप इसे ज़रूर से ऐड करिएगा। मार्केट वाले ज़रूर से ऑयल का यूज़ करते हैं। तो इसे हमें रेस्ट होने के लिए रख देना है। सभी सब्जियों को मैंने रेस्ट होने के लिए रख दिया था। अब एक हम कॉटन का कपड़ा लेंगे और उसमें हम सभी सब्जियों को ट्रांसफ़र कर देंगे। और इसी तरह हमें इसमें जो इसका एक्स्ट्रा पानी है उसे हमें हल्के हल्के हाथों से इसे हमें प्रेस कर कर निकाल देना है, जिससे कि momos में stuffing फिल करते टाइम प्रॉब्लम ना हो, momos की जो आउटर लेयर होती है वो फटे नहीं। तो आप पानी को ज़रूर से निकाल दीजिएगा। ये देखिए, इसी तरह मैंने इस सभी पानी को निकाल दिया है। आप पानी को ज़्यादा ना निकालिएगा, नहीं तो stuffing हमारी बहुत ड्राई हो जाती है। आप देख सकते हैं सब्जियों में जो एक्स्ट्रा पानी था उसे मैंने निकाल दिया। अब इसे हमें सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। Dough हमारा रेस्ट हो चुका है। अब इसमें से हमें एक नींबू जैसा पोर्शन लेना है, छोटे नींबू जैसा, बहुत बड़ा पोर्शन हमें नहीं लेना है। इसी तरह हमें सभी बॉल्स को रेडी कर लेना है। आप देख सकते हैं छोटे छोटे पोर्शन को लेकर इसी तरह हमें इसकी सब बॉल रेडी कर लेनी है। आप देख सकते हैं छोटे छोटे बॉल मैंने रेडी कर ली है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। रोलिंग सरफेस पर हम थोड़ा सा ड्राई मैदा डस्ट करेंगे और बॉल्स को हम हाथों से थोड़ा थोड़ा बढ़ा लेंगे और इसे हमें बहुत पतला रोल कर लेना है। इसे हमें ज़्यादा मोटा नहीं रोल करना है, नहीं तो momos की आउटर लेयर जो होती है वो कच्ची रह जाती है, तो वो खाने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तो आप इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम रोल कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं इसी तरह मैंने इसे रोल कर लिया है। इसे मैंने बहुत पतला रोल किया है। पहले हम सभी बॉल्स को इसी तरह रोल कर लेंगे, उसके बाद फिर हम इसमें stuffing फिल करेंगे। तो मैं आपको दूसरी भी बॉल्स को रोल करके दिखाती हूँ। ना ये देखिए, दूसरी भी बॉल्स हमारी रोल हो चुकी है और सेम प्रोसेस से हम इसी तरह सभी को रोल कर लेंगे। तो चलिए अब हम momo बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पूड़ी लेंगे, उसमें हम एक टीस्पून stuffing ऐड कर देंगे और साइड्स पर हम थोड़ा सा पानी अप्लाई कर देंगे जिससे कि momo हमारा बहुत अच्छे से सील हो जाए, stuffing हमारी बाहर ना आए। अब इसी तरह जैसे हम गुजिया फोल्ड करते हैं उसी तरह हमें फोल्ड कर देना है और इसकी इस साइड को लाकर दूसरे साइड पर हमें इसी तरह प्रेस कर देना है। आप देख सकते हैं इसे हमें इस तरह चिपका देना है और इसे हमें momo का शेप दे देना है। मैं यहाँ आपको तीन मेथड से momo बनाना दिखाऊंगी, जैसा आपको कन्वीनियंट लगे आप वैसा बना लीजिएगा। तो फर्स्ट मेथड से इस तरह momos को मैंने बनाया है, आप देख सकते हैं इसे बनाना कितना इजी है। तो चलिए अब हम सेकेंड मेथड से आपको momo बनाना बताते हैं। तो एक पूड़ी लेंगे, उसमें हम एक टीस्पून के करीब stuffing ऐड कर देंगे और इसमें हमें इसी तरह प्लेट्स लगा देना है। आप देख सकते हैं एक बार हम अंदर की साइड करेंगे, फिर ऊपर की साइड्स में लाकर प्लेट्स लगा देंगे। यहाँ मैंने चार प्लेट्स लगाया, फिर दूसरी साइड्स को लाकर हमें इस तरह इस पर प्रेस कर देना है। आप देख सकते हैं इसे बनाना कितना सिंपल और कितना इजी था और ये देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं दो मेथड से मैंने आपको momo बनाना बताया है। तो चलिए अब हम थर्ड मेथड से आपको momo बनाना बताते हैं। तो एक पूड़ी लेंगे, उसमें एक टीस्पून के करीब stuffing ऐड कर देंगे और ये देखिए इसी तरह हमें एक के ऊपर एक प्लेट्स लगाना है। आप देख सकते हैं इसी तरह हमें एक के ऊपर एक करके सभी प्लेट्स को हमें इसी तरह लगा देना। यहाँ मैं आपको धीरे धीरे बनाना बता रही हूँ जिससे कि आपको बनाने में बहुत आसानी हो। सभी प्लेट्स को मैंने इस तरह लगा दिया और इसके साइड्स को इसी तरह हमें लाकर ऊपर की तरफ फोल्ड कर देना है। आप देख सकते हैं momo हमारा कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। इसे बनाना बहुत ही सिंपल और बहुत इजी है। आपको तीनों मेथड्स में जो इजी लगे आप उस मेथड से बना लीजिएगा, जैसा आपको कन्वीनियंट लगे आप उसी मेथड से बना लीजिएगा। तो अब हमें momo को स्टीम कर लेना है। तो मैं एक खुले वेसल में दो कप तीन कप के करीब पानी बॉयल करने के लिए रख दी थी पहले से। पानी में बॉयल आ रहा है। अब मैं एक छन्नी में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर ली हूँ छन्नी पर, जिससे कि momo हमारा चिपके नहीं और निकलने में बहुत आसानी हो। तो अब इसमें हम एक एक करके सभी momo को ऐड कर देंगे। momo को आप बहुत ज़्यादा पास पास न रखिएगा, थोड़े थोड़े डिस्टेंस पर रखिएगा, जिससे कि momo हमारा हमारा एक दूसरे में चिपके नहीं, नहीं तो ये चिपक जाता है तो इसे निकालने में बहुत प्रॉब्लम होती है। momo को मैंने इसी तरह रख दिया है, आप देख सकते हैं। जब इसमें भाप निकलना स्टार्ट हो जाए तब आप momo को ऐड करिएगा। अब इस पर लिड लगाकर गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके इसे हमें 10 से 12 मिनट तक कुक करना है, जिससे कि momo हमारा बहुत अच्छे से स्टीम हो जाए। अब इस पर हम थोड़ा सा आटा लगा देते हैं, जिससे कि स्टीम हमारी बाहर नहीं है और momo हमारा बहुत अच्छे से स्टीम हो जाए। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके इसे मैंने 10 से 12 मिनट तक बहुत अच्छे से स्टीम कर लिया है। तो चलिए देखते हैं।
momo हमारा बहुत अच्छे से स्टीम हो चुका है। इसकी पहचान ये है कि momo हमारा ट्रांसलूसेंट हो, हो जाता है, यानी कि stuffing हमारी बाहर से दिखने लगती है। आप देख सकते हैं stuffing हमारी बाहर से दिख रही है। तो जब momo हमारा ट्रांसलूसेंट हो जाए तो आप समझ लीजिए कि momo हमारा परफेक्टली स्टीम हो चुका है। Momo हमारा परफेक्टली स्टीम हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब इसे हमें बहुत ही केयरफुली निकाल लेना है। आप ध्यान रखिएगा जिससे कि आप जले नहीं। और सेम प्रोसेस से हम सभी momo को इसी तरह स्टीम कर लेंगे। आप देख सकते हैं momo हमारा देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए momo हमारा कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल ये बनकर तैयार हुआ है। अगर आप मेरे मेथड्स को फॉलो करेंगे तो आपका भी momo बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। आप इसे momos की चटनी के साथ सर्व करिए। Momos की चटनी का लिंक आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और वीडियो के एंड में देख सकते हैं। Momos की चटनी का वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट्स और फैमिली फ्रेंड में शेयर करना ना भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you.